नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे sodium and potassium test के बारे में, जो इलेक्ट्रोलाइट प्रोफाइल के अंदर भी आता है। इलेक्ट्रोलाइट प्रोफाइल टेस्ट या फिर sodium potassium test. आपने शायद सुने होंगे कि किसी इंसान में सोडियम और पोटेशियम का लेवल अगर गिर जाता है ब्लड में तो उसके कारण, उसके चलते बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होता है, जैसे कि रेस्टलेस हो जाना और वहाँ पे सेंसलेस हो जाना, ठीक ठाक से काम नहीं हो पाता, क्योंकि सोडियम और पोटेशियम का लेवल ब्लड में ठीक ठाक मेंटेन होना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है for heart health and overall body's health. तो यहाँ पे बात करेंगे sodium potassium का नॉर्मल लेवल क्या है, sodium potassium की ज़्यादा ब्लड में होने से क्या होता है, कम होने से क्या होता है, सारे के सारे क्वेश्चन। तो चलिए बात करते हैं पहले पर्पस क्या है sodium potassium test की। To measure the level of sodium and potassium. Blood के अंदर, खून के अंदर सबसे महत्वपूर्ण इलेक्ट्रोलाइट में से ये दो इलेक्ट्रोलाइट्स है, सोडियम और पोटेशियम। दोनों इलेक्ट्रोलाइट को चेक करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। electrolytes शरीर में वाटर बैलेंस बनाए रखने में मदद करता है, ऑस्मोटिक बैलेंस भी बोलते हैं हम उसको। जब भी electrolytes का कोई गड़बड़ी होता है तो उसके कारण क्या होता है, ऑटोमेटिकली जो हमारे कोशिका है, सेल है, वो वाटर रिटेंशन में प्रॉब्लम होता है उसका, that is related to dehydration, उसके कारण लोगों की मौत भी हो सकता है। In fact in cases like cholera वगैरह, ये सारे जो बीमारी यहाँ पे टॉक्सिन्स, कॉलेरा जो टॉक्सिन, कॉलेरा बैक्टीरिया जो टॉक्सिन रिलीज करता है, उसके कारण भी ड्यू टू इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस ही हम पानी को लूज करते हैं, डिहाइड्रेशन हमें होता है। तो हमें इसीलिए हमेशा sodium potassium ब्लड में ठीक ठाक होना ज़रूरी होता है। कैसे ये टेस्ट किया जाता है, सिंपल सी बात है, एक ब्लड सैंपल लिया जाता है आपकी हाथों की वेन से विद अ नीडल, सिरिंज के इस्तेमाल करके, फिर उसको सैंपल को लेबोरेटरी में चेक किया जाता है और अलग से मशीन होता है टेस्ट करने के लिए इलेक्ट्रोलाइट प्रोफाइल को। अभी सोडियम एंड पोटेशियम का नॉर्मल रेंज के बारे में बात करें, सोडियम की बात करें तो 135 टू 145 मिली इक्विवेलेंट्स पर लीटर, तो एम ई क्यू लिखते हैं हम, मिनी इक्विवेलेंट्स मतलब आ, मिली इक्विवेलेंट्स मतलब लीटर में मिली लीटर की इक्विवेलेंट से हम कंपेयर करते हैं, 135 टू 145 मिली इक्विवेलेंट्स पर लीटर ये सोडियम की लेवल होना चाहिए। पोटेशियम का बहुत कम होता है, 3.5 टू 5 मिली इक्विवेलेंट्स पर लीटर, ओके। और ये जो रेंज है ये पुरुषों के लिए महिला के लिए सिमिलर रेंज ही हम देख के चलते हैं। सोडियम का रेंज जैसे कि आपने देखा, सोडियम का रेंज 135 टू 145 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर और पोटेशियम का 3.5 टू 5 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर। अब बात करते हैं एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर के बारे में, मतलब sodium potassium वैल्यू में चेंज आता है ज़्यादा या कम तो उससे क्या इंडिकेशन मिलता है। तो बात करते हैं सोडियम लेवल के बारे में। एबनॉर्मल सोडियम लेवल्स मिले तो उससे क्या इंडिकेशन होता है। देखो यहाँ पे डिहाइड्रेशन इंडिकेशन आता है कि डिहाइड्रेशन हो रहा है, सोडियम लेवल एबनॉर्मल के कारण डिहाइड्रेशन रिलेटेड है, फ्लूइड इंबैलेंस रिलेटेड है, आपके शरीर में फ्लूइड का ठीक ठाक बैलेंस नहीं है ये रिलेटेड है। हो सकता है कोई ट्रॉमा, कोई एक्सीडेंट, इंजरी के कारण बहुत सारे खून बाहर बह चुका है, ब्लड लॉस के कारण ये इंबैलेंस हो सकता है, राइट। किडनी और एड्रेनल ग्लैंड प्रॉब्लम, किडनी और किडनी के ऊपर ही बैठा हुआ एक छोटा सा ग्लैंड है जिसको हम एड्रेनल ग्लैंड बोलते हैं। तो दोनों जो स्ट्रक्चर है, किडनी ऑर्गन और एड्रेनल, दोनों ग्लैंड में कुछ ना कुछ अगर प्रॉब्लम आता है उसके कारण भी ब्लड में जो है सोडियम का लेवल जो है चेंज हो सकता है, गिर सकता है। तो किडनी बहुत इंपॉर्टेंट एक ऑर्गन है यहाँ पर जो ये electrolyte balance को रेगुलेट करता है, क्योंकि किडनी का काम यही होता है, शरीर में जो अमोनिया है उसको तो लीवर ने यूरिया बना दिया, फिर किडनी यूरिया को यूरिन बना के शरीर से निकाल देता है। तो ड्यूरिंग फॉर्मेशन ऑफ यूरिन पानी को रिटेन करना भी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक ठाक से पानी को रिलीज करना भी इंपॉर्टेंट होता है थ्रू यूरिन, मगर इलेक्ट्रोलाइट को रिटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। electrolytes जैसे कि सोडियम, जैसे कि पोटेशियम, जैसे कि क्लोराइड, ये सारे जो आयन है अलग अलग प्रकार के electrolytes, इसको रिटेन करना पड़ता है। और वो कौन करता है? किडनी का यूनिट स्ट्रक्चर जो होता है नेफ्रॉन। नेफ्रॉन के अलग अलग हिस्सा, अलग अलग जगह ये एब्जॉर्प्शन करता है सोडियम को, पोटेशियम को, क्लोराइड को, उस हिसाब से ही जो है यूरिन फॉर्मेशन कंप्लीटली होता है। ठीक है, कुछ कुछ मेडिसिन, मेडिकेशन, दवा के कारण भी सोडियम लेवल चेंज हो सकता है। अब बात करते हैं abnormal potassium level. Potassium level अगर चेंज होता है, कम होता है या ज़्यादा होता है, उससे क्या इंडिकेशन मिलता है? किडनी डिसऑर्डर। वही बात है, किडनी ठीक से नहीं काम करेगा तो ऑटोमेटिकली ब्लड में जो सोडियम और पोटेशियम लेवल है वो ठीक ठाक मेंटेन नहीं होगा। एड्रेनल ग्लैंड का प्रॉब्लम से भी सेम रिजल्ट हो सकता है। कुछ कुछ मेडिसिन का इफेक्ट है जिससे, जिसके चलते पोटेशियम लेवल ब्लड में कम हो सकता है या फिर ज़्यादा हो सकता है। ठीक है, तो ये सारे के सारे इंडिकेशन हो गया। अब सिग्निफिकेंट डेरिवेशंस कब होता है? नॉर्मल रेंज से बाहर जब आता है तब सीरियस कंडीशन हम चेक कर सकते हैं। और जब भी सोडियम लेवल बहुत गिर जाए या फिर पोटेशियम लेवल बहुत गिर जाता है तो तब इमरजेंसी मेडिकल अटेंशन चाहिए, हॉस्पिटलाइजेशन रिक्वायर्ड होता है। हॉस्पिटलाइजेशन के थ्रू लिक्विड सप्लीमेंट्स दिया जाता है, इलेक्ट्रोलाइट सप्लीमेंट्स दिया जाता है, जिससे चलते पेशेंट को ठीक किया जाता है। ठीक है, सो ये हो गया सोडियम एंड potassium test के बारे में। Sodium potassium test क्या है, sodium potassium blood test कैसे किया जाता है, क्यों किया जाता है, sodium potassium test का नॉर्मल रेंज क्या है और abnormal value of sodium potassium क्या इंडिकेट करता है, सारे के सारे सवालों के जवाब। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.